नमस्ते अम्मा।
नमस्ते।
अम्मा, ये millets क्या हैं?
Millets यही तो है मोटे अनाज। आपने तो सुना ही है, बाजरा, ज्वार, रागी, प्रोसो, मक्का। हाँ, तो इसी तरह ये भी आ, मोटे अनाज जो हैं इनके ही एक रूप है ये भी। इनको कहते हैं पॉजिटिव millets. आपने सुना होगा हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा श्री धान्य, श्री अन्न, हाँ तो यही है ये मोटे अनाज। तो इसमें जो पांच पॉजिटिव मिलेट हैं उनके नाम है कंगनी, कुटकी, कोडो और समक, और उसके साथ है हरी कंगनी। ये पांच हैं। यही है जो हमें आ, कई तरह की बीमारियों से मुक्ति दे सकते हैं।
अम्मा, अगर हमें डायबिटीज़ है तो हमें ये millets कैसे खाने चाहिए?
हम ये millets को खा सकते हैं। आ, हम इसको जैसे चावल को उबालते हैं उसी तरह इसको भी खुले बर्तन में उबाल कर बनाना चाहिए, लेकिन इसका पानी निथारते नहीं है, इसका पानी इसमें अब्जॉर्ब हो जाता है। तो एक ही चीज़ हमको याद रखना है कि इसका पानी का जो अनुपात होता है वो सही होना चाहिए।
अम्मा, आ, ये जो millets हैं इसको अगर हमें बाहर से ख़रीदना हो तो फिर क्या हमें इसे भिगो के, चावल जैसे हम भिगो के खाते हैं तो वैसे क्या भिगो के पकाना पड़ेगा?
हाँ, अगर आप बाहर से लेते हैं तो ऐसा, लेकिन अगर आप मुझसे मंगवा लेंगे तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जब भी खाने का आपका टाइम हो गया हो, बस आपको उसके दस मिनट पहले पानी में भिंगाना है बस, और आपका आप उबालने के लिए तैयार हो जाओगे।
और अगर मैं बाहर से कहीं से ख़रीदूं तो?
तो आपको आठ घंटा एक बार धोना है और आठ घंटे पानी में भिगाना है, उसके बाद ही आप इसका चावल बना सकते हो।
और क्या मुझे ये पांचों मिलेट खाने पड़ेंगे?
हाँ, आपको पांचों मिलेट लेने पड़ेंगे और हर एक मिलेट मिलेट को दो दो दिन आपके तीनों खाने में इसी मिलेट को यूज़ करना है। तो आपको पांच मिलेट दो दो दिन दस दिन हो जाएगा, तो ये दस दिन का साइकिल होता है।
लेकिन अम्मा, आ, हम तो हमेशा रोटी ही खाते हैं, चावल ज़्यादा नहीं खाते हैं, तो क्या मैं रोटी से शुरू कर सकती हूँ, मिलेट रोटी से?
देखिए, हम डायबिटीज़ के से मुक्ति पाने के लिए आप कर रहे हो ना, तो आपको चाहिए कि आप पहला महीना जो है चार हफ्ते आप सिर्फ ग्रेन्स खाएं। इसका जो मिलेट है उससे बने हुए चावल या उससे बने हुए दूसरे व्यंजन आप बनाकर खा लीजिए, वो सही होगा। क्योंकि जो रोटी होता है वो एक तरह का प्रोसेस्ड हो जाता है, तो वो होने में उससे मिलने वाला बेनिफिट उतना आ, नहीं होगा जितना आपको ग्रेन से होगा। ग्रेन नंबर वन, उसके बाद फ्लावर आटा या सूजी।
और अम्मा सिर्फ मिलेट ही खाना है या फल सब्जी भी खा सकते हैं?
हाँ बिल्कुल खाना है, ये तो ज़रूरी है। आपको फल खाना है, वो ब्रेकफास्ट से पहले खाना है, और आपको सब्जी जो है वो आप तीनों टाइम खा सकते हो। आप ब्रेकफास्ट के साथ भी, लंच में तो ज़रूरी खाना है, और रात भी आप जो भी बना रहे हो, दलिया या खिचड़ी जो या सूप, सब में आप सब्जी डालकर खाइए।
और जो ये अम्मा हम मिलेट खा रहे हैं तो अगर पहले दिन सोचिए मैं कंगनी खा रही हूँ तो क्या मैं कितना भी खा सकती हूँ या उसका भी कोई अमाउंट है कि इतना ही खाना है?
हाँ जी, आपको जो भी खा रहे हैं, जो दो दिन के लिए आप खाएंगे, हर मील में आप 25 ग्राम खाइएगा। जैसे अगर आप तीन मील खा रहे हैं, ब्रेकफास्ट लंच डिनर, तो 25 25 25 टोटल आपका एक दिन में 75, दो दिन में हो जाएगा डेढ़ सौ। नाउ डेढ़ सौ ग्राम से जो आपको फाइबर मिलेगा वो आपकी बॉडी के जो डिफरेंट पार्ट्स के उसकी आ, सफाई करने के लिए या गट में उसको क्लीन करने के लिए काफ़ी होता है, इसलिए यह अमाउंट बताया जाता है।
तो इसका मतलब अगर मैं पाँचों मिलेट साढ़े चार सौ साढ़े चार सौ ग्राम ले लूँ तो फिर मेरा एक महीना हो जाएगा।
हाँ जी बिल्कुल, यही ये सही है।
Thank थैंक यू अम्मा।